गड़गड़ाहट की आवाज और डैम का पहला गेट खुला। गेट खुलते ही पानी का फव्वारा फूटा। 40 सेकंड के अंदर ही दूसरा गेट भी खुला और तेजी से पानी का बहाव हुआ। कुछ ही सेकंड के बाद तीसरा गेट खुला और एक एक करके डैम के सातों गेट खोल दिए गए। जैसे ही सारे गेट खुले, ऐसी लहरें उठी जैसे कि आसमान को छूने को तैयार हो। ये तस्वीरें Jabalpur के बरगी बांध की है, जहां भारी बारिश के चलते डैम का वाटर लेवल बढ़ने के बाद प्रशासन ने डैम के 7 गेट खोल दिए। डैम के गेट खुलने का लोग उत्सुकता से इंतजार कर रहे थे। कई लोग अपने परिवार के साथ ये नजारा देखने को पहुंचे।
हम लोग को आइडिया था, पहले से ही पता था कि यहाँ पे 7 गेट्स ओपन होने वाले हैं, तो उसी की एक्साइटमेंट थी। <laughs> तो मैं भी हम लोग एंजॉय करने के लिए फैमिली के साथ वीकेंड पर आए हुए हैं।
एक्चुअली मैं तो फर्स्ट टाइम I हूँ, तो मैं बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड थी कि गेट ओपन कैसे होते हैं। एंड now फिर एक के बाद वन बाय वन जो गेट ओपन हुए तो जो व्यू था वो बहुत ही अच्छा था, बहुत अमेजिंग था। और हम Jabalpur वाले हैं तो ऑब्वियसली हमें एक्साइटमेंट तो होता ही है <laughs> कि गेट ओपन होने तो जाना ही है। एंड बहुत ही अच्छा लग रहा है, व्यू भी बहुत अच्छा है, फैमिली के साथ आने के लिए जो पॉइंट है वो भी बहुत ही अच्छा है।
बहुत ही अच्छा यहाँ का नज़ारा रहा है। हम लोग बचपन से ही माँ नर्मदा के आंचल में पड़े हैं और इस तरीके से माँ नर्मदा को देखना बहुत ही अच्छा लगता है। और ये Bargi Dam बड़े डैमों में से एक है। जब वहाँ पे एक एक करके गेट खुलते हैं, काफ़ी अच्छा हमें लोगों में उत्साह देखने मिला हमें और काफ़ी हमें अच्छा लगा।
बता दें कि सोमवार को दोपहर 2 बजे के आसपास Bargi Dam के 7 गेट खोले गए। गेट खोलने से पहले ही प्रशासन ने आसपास के गांवों में अलर्ट जारी कर दिया था। बता दें कि बांध के गेट को 1.07 मीटर ऊंचाई तक खोला गया और इससे लगभग 35,000 क्यूसेक पानी छोड़ा गया। बरगी बांध रानी अवंतीबाई लोधी सागर परियोजना का हिस्सा है। वहीं बांध को लेकर प्रशासन ने पहले ही अलर्ट जारी कर दिया था और बांध के निचले क्षेत्र के निवासियों को नर्मदा तट और घाटों से सुरक्षित दूरी बनाए रखने की अपील की थी। पानी छोड़ने के बाद अब नर्मदा नदी का जलस्तर 8 से 10 फुट तक बढ़ सकता है, जिसका असर नर्मदा के तटों पर दिख सकता है। फिलहाल डैम के गेट खुलने से पहले ही प्रशासन ने सभी तरह के सुरक्षा इंतजाम किए हुए थे। Jabalpur से धीरज शाह की रिपोर्ट, MP Tak.